दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel target civil services में। और देखिए, आज है 16 मार्च और Madhya Pradesh के डेली करंट अफेयर में आज हम 16 मार्च से जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर होंगे उन पर डिस्कस करेंगे। तो लेक्चर लास्ट तक ध्यान से देखिएगा। तो चलिए सबसे पहले हम रिवीजन कर लेते हैं कल हमने जो करंट अफेयर पढ़े थे उसका, उसके बाद हम आज के करंट अफेयर स्टार्ट करेंगे। तो कल के करंट अफेयर में पहला क्वेश्चन था हमारा, देखिए अभी हाल ही में सीहोर जिले में राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य पुनर्वास संस्थान का लोकार्पण किसने किया है? तो ये डॉक्टर वीरेंद्र कुमार और श्री नारायण सिंह कुशवाहा दोनों ने। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों। बात करें यहाँ पर डॉक्टर वीरेंद्र कुमार की, तो ये हमारे देश के केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री हैं। और बात करें श्री नारायण सिंह कुशवाहा जी की, तो ये हमारे देश के सामाजिक न्याय एवं दिव्यांगजन कल्याण मंत्री हैं। और हाल ही में Madhya Pradesh राज्य शूटिंग एकेडमी की शूटर रूबीना फ्रांसिस ने पैरा शूटिंग वर्ल्ड कप में कौन सा पदक जीता है? तो ये कांस्य पदक जीता है, ठीक है। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर सी। और ये 10 मीटर एयर राइफल में जीता है इनके द्वारा, ठीक है, इंडिविजुअल। और रुबीना फ्रांसिस कहाँ से है? तो ये जबलपुर डिस्ट्रिक्ट से है और इनको हमारे Madhya Pradesh का दो हज़ार बाईस में Madhya Pradesh गौरव सम्मान से भी सम्मानित किया गया था। और हाल ही में पीएम श्री पर्यटन वायु सेवा और पीएम श्री धार्मिक पर्यटन हेली सेवा का शुभारंभ किन दो पर्यटन स्थानों के बीच किया गया है? तो ये महाकालेश्वर और ओमकारेश्वर। तो इनका आंसर हो जाएगा था ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अभी हाल ही में हमारे Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने पीएम श्री पर्यटन वायु सेवा और पीएम श्री धार्मिक पर्यटन हेली सेवा का शुभारंभ किया है। किन दो पर्यटन स्थानों के बीच? ये महाकालेश्वर और ओमकारेश्वर। चलिए अब स्टार्ट करते हैं आज के करंट अफेयर। तो आज के करंट अफेयर में पहला क्वेश्चन है हमारा, देखिए अभी हाल ही में वायुमंडलीय अनुसंधान परीक्षण सुविधा का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो ये सीहोर में किया गया है, ठीक है, सीहोर जिले के सिलखेड़ा में किया गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अभी हाल ही में वायुमंडलीय अनुसंधान परीक्षण सुविधा का उद्घाटन सीहोर जिले के सिलखेड़ा में किया गया है। और इसका उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? तो ये किरण रिजिजू जी, जो हमारे देश के केंद्रीय भूविज्ञान मंत्री हैं, उन्होंने इस सुविधा का शुभारंभ किया है, वायुमंडलीय अनुसंधान परीक्षण सुविधा का शुभारंभ किया है, ठीक है। देखिए अभी हाल ही में केंद्रीय मंत्री किरण रिजिजू ने दो अनुसंधान सुविधाओं, एक तो हमारे Madhya Pradesh के सीहोर डिस्ट्रिक्ट के सिलखेड़ा में और एक आंध्र प्रदेश के आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में। तो Madhya Pradesh के सीहोर जिले के सिलखेड़ा में वायुमंडलीय अनुसंधान परीक्षण सुविधा का और जो विशाखापट्टनम जो कि आंध्र प्रदेश में है, तो यहाँ पर तटीय अनुसंधान प्रयोगशाला का उद्घाटन किया है, ठीक है। तो देखिए केंद्रीय मंत्री किरण रिजिजू ने दो अनुसंधान सुविधाओं, एक तो हमारे Madhya Pradesh के सीहोर जिले के सिलखेड़ा में वायुमंडलीय अनुसंधान परीक्षण और विशाखापट्टनम के डॉल्फिन नॉक क्षेत्र में तटीय अनुसंधान प्रयोगशाला का उद्घाटन किया है।
भारतीय उष्णकटिबंधीय मौसम विज्ञान संस्थान ने वायुमंडलीय गतिशीलता की समझ को और व्यापक करने और मौसम की पूर्वानुमान क्षमताओं को मजबूत करने के लिए वायुमंडलीय अनुसंधान परीक्षण नामक एक अभूतपूर्व परियोजना की शुरुआत की है। वायुमंडलीय अनुसंधान परीक्षण भोपाल के पास सीहोर जिले में स्थित एक अनूठी अवलोकन सुविधा है। और देखिए, इस वायुमंडलीय अनुसंधान परीक्षण सुविधा का जो निर्माण है, शुरुआत कब की गई थी? तो ये 2018 में की गई थी। और इसके अत्याधुनिक उपकरणों को कई महत्वपूर्ण मापदंडों को रिकॉर्ड करने के लिए डिजाइन किया गया है, जिन्हें मौसम मॉडल को समझने और भारतीय मानसून पर उन्नत अध्ययन करने में उपयोग किया जाएगा। क्वेश्चन हमारा, देखिए हाल ही में Madhya Pradesh कैबिनेट ने कितने करोड़ रुपए की केन बेतवा लिंक परियोजना को स्वीकृति दे दी है? तो चौबीस हजार दो सौ तिरानवे करोड़ रुपए की जो केन बेतवा लिंक परियोजना है, इसको मंजूरी दे दी है अभी हमारे Madhya Pradesh कैबिनेट ने। और देखिए जो केन बेतवा लिंक परियोजना है, ये किन दो राज्यों की संयुक्त परियोजना है? तो एमपी और यूपी, ठीक है, Madhya Pradesh और यूपी की ये संयुक्त परियोजना है। और केन बेतवा लिंक परियोजना में जो पानी है वो केन नदी से बेतवा नदी में जाएगा। तो यहाँ पर आप मैप में देख सकते हो, ये देखिए ये है केन नदी, ठीक है, ये केन नदी है और ये बेतवा नदी है, ठीक है, और ये बेतवा नदी है, ठीक है। तो ये पानी जो है ये केन नदी से किस नदी में जा रहा है? बेतवा नदी में जा रहा है। और देखिए केन बेतवा लिंक परियोजना की बात करें तो इसकी शुरुआत कब हुई थी? ये 2005 में ही इसकी शुरुआत हो चुकी थी। लेकिन जो समझौते पर हस्ताक्षर है ये कब किए गए थे? ये बाईस मार्च, 22 मार्च 2021 में किए गए थे, ठीक है। तो इसके समझौते पर हस्ताक्षर कब किए गए थे? ये 22 मार्च 2021 में किए गए थे। और 22 मार्च को देखिए विश्व जल दिवस भी मनाया जाता है। और इस परियोजना में देखिए Madhya Pradesh को सिंचाई के लिए अठारह सौ चौंतीस, अठारह सौ चौंतीस मिलियन क्यूबिक मीटर और उत्तर प्रदेश को 750 मिलियन, ठीक है, 750 मिलियन क्यूबिक मीटर पानी मिलेगा। तो हमारे Madhya Pradesh को ज़्यादा पानी मिलेगा, ठीक है, कितना? 1834 मिलियन क्यूबिक मीटर पानी मिलेगा और उत्तर प्रदेश को 750 मिलियन क्यूबिक मीटर पानी मिलेगा। देखिए Madhya Pradesh कैबिनेट ने पवित्र शहर विकास के लिए चित्रकूट विकास की स्थापना को स्वीकृति दे दी है और चौबीस हजार दो सौ तिरानवे करोड़ रुपए की केन बेतवा लिंक परियोजना को भी स्वीकृति दे दी है। अयोध्या में राम मंदिर निर्माण के बाद कूट में भी श्रद्धालुओं का सैलाब उमड़ रहा है। और देखिए भगवान राम जी ने वनवास के 11 वर्ष चित्रकूट में बिताए थे और हमारे Madhya Pradesh कैबिनेट ने चित्रकूट विकास प्राधिकरण के लिए 20 करोड़ रुपए की स्वीकृति दे दी है। और देखिए केन बेतवा लिंक परियोजना से तीन राज्य उत्तर प्रदेश, Madhya Pradesh और राजस्थान को लाभ होगा। यह परियोजना छतरपुर, टीकमगढ़, निवाड़ी, पन्ना, दमोह, सागर, दतिया और विदिशा शिवपुरी, रायसेन के सूखा प्रभावित क्षेत्रों के अतिरिक्त छः लाख संतावन हज़ार तीन सौ चौंसठ हेक्टेयर भूमि को सिंचाई के दायरे में लाएगी और चौवालीस लाख आबादी तक पेयजल सुविधा पहुंचाई जा सकेगी। और कैबिनेट ने मुख्यमंत्री सोलर पंप योजना के विस्तार को भी स्वीकृति दे दी है, जिसे अब प्रधानमंत्री कृषक मित्र योजना के रूप में लागू किया जाएगा। यह योजना केंद्र सरकार की कुसुम बी योजना के तहत जारी दिशा निर्देशों के अनुसार Madhya Pradesh विद्युत विकास निगम द्वारा क्रियान्वित की जाएगी। बात करें हम यहाँ पर पीएम कुसुम योजना की, तो इसकी फुल फॉर्म क्या है? प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा उत्थान महाअभियान योजना। इसे मार्च 2019 में नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय, ठीक है, कौन सा? नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय द्वारा किसानों को खेती के लिए सौर सिंचाई पंप स्थापित करने हेतु सब्सिडी देने के लिए लॉन्च किया गया था और प्रत्येक किसान को ट्यूबवेल और पंप सेट स्थापित करने के लिए 60% सब्सिडी मिलेगी और उन्हें कुल लागत का 30% राज्य सरकार से ऋण के रूप में भी मिलेगा। पीएम कुसुम योजना का प्राथमिक उद्देश्य हमारे किसानों को अत्याधुनिक तकनीक उपलब्ध कराना और कृषि क्षेत्र को डीजल रहित सिंचाई के स्रोत उपलब्ध कराना है। क्वेश्चन हमारा, देखिए अभी हाल ही में अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय ने पीएमजेवीके यानी प्रधानमंत्री जन विकास कार्यक्रम योजना के तहत किस विश्वविद्यालय में जैन अध्ययन केंद्र की स्थापना वाली परियोजना को मंजूरी दी है? तो ये किस विश्वविद्यालय में? देवी अहिल्या विश्वविद्यालय इंदौर में। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अभी हाल ही में अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय की मंत्री कौन है? तो स्मृति ईरानी है। तो इन्होंने पीएमजेवीके प्रधानमंत्री जन विकास कार्यक्रम योजना के तहत देवी अहिल्या विश्वविद्यालय इंदौर में जैन अध्ययन केंद्र की स्थापना वाली परियोजना को मंजूरी दे दी है। बात करें यहाँ पर हम देवी अहिल्या विश्वविद्यालय की, तो ये कहाँ पर है? इंदौर में है और इसकी स्थापना 1964 में हुई थी। ठीक है, हमारे Madhya Pradesh का पहला विश्वविद्यालय कौन सा है? डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय है, जो कि सागर डिस्ट्रिक्ट में है। इसकी स्थापना जो है वो 1946 में हुई थी सागर विश्वविद्यालय के रूप में। फिर बाद में 1983 में इसका नाम चेंज कर दिया गया। क्या कर दिया गया? इसका नाम डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय कर दिया गया। इसके बाद सन 2008 में इसे केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा भी प्राप्त हुआ था। ठीक है, तो डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय को केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा प्राप्त हुआ था 2008 में। बात करें इंदिरा गांधी राष्ट्रीय आदिवासी विश्वविद्यालय की, तो ये कहाँ पर है? ये अमरकंटक में है। ठीक है, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय आदिवासी विश्वविद्यालय कहाँ पर है? ये अमरकंटक में है। अमरकंटक हमारे Madhya Pradesh के अनूपपुर डिस्ट्रिक्ट में है। और इसकी स्थापना कब की गई थी? तो ये 2008 में की गई थी। और बात करें हमारे Madhya Pradesh में दो कृषि विश्वविद्यालय, एक तो जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय जो कि जबलपुर में है, और दूसरा कृषि विद्यालय कौन सा है? राजमाता विजया राजे सिंधिया कृषि विश्वविद्यालय। जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय जबलपुर डिस्ट्रिक्ट में है। इसकी स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस में। ठीक है, इसकी स्थापना उन्नीस में की गई थी। और जो राजमाता विजया राजे सिंधिया कृषि विश्वविद्यालय है ये ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट में है और इसकी स्थापना 2008 में की गई थी। ठीक है, और अभी हाल ही में अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय ने प्रधानमंत्री जन विकास कार्यक्रम योजना के तहत देवी अहिल्या विश्वविद्यालय इंदौर में जैन अध्ययन केंद्र की स्थापना वाली परियोजना को मंजूरी दी है। तो देखिए, अभी हाल ही में अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय ने प्रधानमंत्री जन विकास कार्यक्रम योजना के तहत देवी अहिल्या विश्वविद्यालय इंदौर परिसर में जैन अध्ययन केंद्र की स्थापना के लिए 25 करोड़ रुपए की कुल अनुमानित लागत वाली परियोजना को मंजूरी दी है। इन परियोजनाओं को जैन दर्शन के विकास से संबंधित ढांचागत विकास को मजबूत करने, एकेडमिक सहयोग को बढ़ावा देने, अंततः विषय अनुसंधान को बढ़ावा देने, पांडुलिपियों के डिजिटलीकरण के माध्यम से भाषा के संरक्षण, हब स्थापना के माध्यम से सामुदायिक आउटरीच को मंजूरी दी गई थी। विश्वविद्यालय द्वारा परियोजना जैन विरासत के संरक्षण, प्रचार, जैन धर्म तथा उसके सिद्धांतों एवं प्रथाओं की वैश्विक समझ को बढ़ाने और सामुदायिक जुड़ाव के लिए समर्थन विकसित करने हेतु शुरू की जाएगी। और बात करें यहाँ पर हम प्रधानमंत्री जन विकास कार्यक्रम की, तो केंद्र सरकार ने बहुक्षेत्रीय विकास कार्यक्रम का नाम बदलकर प्रधानमंत्री जन विकास कार्यक्रम कर दिया है। कार्यक्रम का उद्देश्य अल्पसंख्यक समुदायों के लिए school, college, polytechnic, girls hostel, ITI, कौशल विकास केंद्र आदि जैसी सामाजिक, आर्थिक और बुनियादी सुविधाएं विकसित करना है। और बात करें जैन धर्म की, तो यह छठी शताब्दी ईसा पूर्व में प्रमुखता से उभरा, जब भगवान महावीर ने इस धर्म का प्रचार किया था। और 24 महान शिक्षक थे, जिन-, जिनमें से अंतिम कौन थे? ये महावीर जी थे। इन 24 शिक्षकों को तीर्थकर कहा जाता है। इन्होंने जीवित रहते हुए सभी ज्ञान यानी मोक्ष प्राप्त किया था और लोगों को इसका उपदेश दिया था। प्रथम तीर्थकर कौन थे? ऋषभनाथ जी थे। अब देखिए, कल का हमारा क्वेश्चन था, भारतीय सेना ने Madhya Pradesh के किस स्थान पर क्वांटम प्रयोगशाला की स्थापना 2021 में की थी? तो ये महू में। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, 2021 में भारतीय सेना ने महू में क्वांटम प्रयोगशाला की स्थापना की थी। और महू हमारे Madhya Pradesh के किस डिस्ट्रिक्ट में है? तो ये इंदौर डिस्ट्रिक्ट में है। ये इसके अलावा देश का पहला और दुनिया का दूसरा जो इन्फेंट्री म्यूजियम है, यानी पैदल सेना का जो म्यूजियम है, वो भी कहाँ पर बनाया गया है? तो महू में बनाया गया है। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। ठीक है, देश का पहला और दुनिया का दूसरा इन्फेंट्री म्यूजियम कहाँ पर बनाया गया है? ये महू में बनाया गया है। और आज के लिए आपका क्वेश्चन है, देखिए पद्मश्री भूरीबाई किस लिए प्रसिद्ध है? ये MPPSC 2020 में क्वेश्चन पूछा गया था। चित्रकारी, संगीत, नृत्य या लेखन? तो इसका आंसर कमेंट बॉक्स में लिखिए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thank you so much for watching this video.